दोस्तों, ढाई लाख से ज्यादा सिम कार्ड भारत में बैन हो गए हैं, उनका नंबर बंद कर दिया है सरकार ने। 50 से ज्यादा कंपनियों के मोबाइल नंबर बंद कर दिए हैं सरकार ने। आखिरकार सरकार लोगों के मोबाइल नंबर बंद क्यों कर रही है? ऐसा क्या हो रहा है? देखो, सरकार अब पीछे पड़ गई है उन लोगों से, उन लोगों के जो spam करते हैं, उल्टे सीधे ऑफर, उल्टे सीधे मैसेज और ये फ्रॉड एसएमएस लोगों को भेजते हैं। इंडिया में लोग परेशान हो चुके हैं और कंप्लेन इतनी ज़्यादा बढ़ रही है कि बहुत ज़्यादा। पहले क्या होता था कि जो फ्रॉड कॉल है, स्कैम कॉल है, स्कैम मैसेज है, ये सब कुछ तीन डिजिट के नंबरों से, चार डिजिट के नंबरों से किसी कंपनी के नाम से आया करते थे। आजकल ये मोबाइल नंबर जो नॉर्मल दस डिजिट का मोबाइल नंबर होता है उससे आने लगे हैं। इससे लोगों को ये डिफ्रेंशिएट करने में मुश्किल हो गई है कि ये कॉल करने वाला कोई मेरा पुराना दोस्त है या कोई कंपनी वाला है। जो कंपनी वाले होते हैं उनके अलग नंबर होते हैं, आप पहचान लेते हो ना, जैसे jio वाले कॉल करते हैं कि रिचार्ज करा लो तो उनका प्लस वन वन फोर वैसे होता है, राइट? तो वो अलग दिख जाता है कि भाई ये कोई spam है, स्कैम है, फालतू है, इसे हम इग्नोर करना है। बट कोई टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आए तो आप कैसे पता लगाओगे? ट्रू कॉलर काफी हद तक मदद कर देता है इसमें, लेकिन कई केसेस में वो नहीं कर पाता, क्योंकि लोग अब क्या कर रहे हैं, देखो नॉर्मली जो टेन डिजिट का मोबाइल नंबर है ना, ये पर्सनल यूसेज के लिए बना है, ये टेली मार्केटिंग के लिए, एडवर्टीजमेंट के लिए नहीं बना है। जो आप सिम कार्ड खरीदते हो ना, उसमें एक क्लॉज है कि आप पर्सनल बातें करने के लिए अपनी उसे यूज करोगे, यानी कि नॉर्मली जो इंसान यूज करता है, इसको बिजनेस और एडवर्टीजमेंट के लिए यूज नहीं कर सकते आप, ये गलत है। अगर आप कर रहे हो तो जो कॉन्ट्रैक्ट है आपके बीच में और उस, उसके बीच में या एग्रीमेंट जो भी है, तो आप उसके अगेंस्ट जा रहे हो, तो फिर आपका नंबर तो बंद होगा ही। सरकार अलाउ नहीं करती आपके नॉर्मल सिम से आप ऐसे टेली मार्केटिंग करें या किसी को बोलें कि आओ गर्मा गर्म बातें करें, इस तरह की चीजें ऑब्वियसली पैसे लेके। अखबारों को उठा के देख लो, चौदह रुपए प्रति मिनट, और ये या नॉर्मल नंबरों में भी गर्मा गर्म बातें चल रही हैं भाई, पूरे के गैर कानूनी कॉल सेंटर चला रहे लोग, लड़कियां बातें कर, ओहो हो हो, कितने गंदे गंदे काम है, बेकार है। इसमें तो बहुत लोग लुट गए थे दो हज़ार पाँच के आसपास, बहुत लोग लुटे थे, मुझे कैसे मालूम, वो फिर कभी बताऊंगा। तो इसीलिए जो भी इंसान अब अपने ten digit mobile number, normal mobile number से एडवर्टीजमेंट, टेलीमार्केटिंग, लोगों को स्कैम भेजना, ये सब करेगा, उसके नंबर बंद हो जाएंगे। और जो कंपनियां हैं, वो जो कंपनियां ऐसा काम करेंगी उनको भी बैन हो जाएगा, और दो साल तक उनको नंबर मुहैया नहीं कराया जाएगा। उस कंपनी के नाम पर फिर मोबाइल नंबर ही रजिस्टर्ड नहीं होगा दो साल तक, सरकार ने यह बोल दिया है। अब जो कंपनियां मैसेज भेजती हैं उसके प्रति भी कानून एक अलग चेंज हो रहे हैं, जिसके बारे में मैं पहले इस वीडियो में बात कर चुका हूं कि जो मैसेज बॉडी है, जो टेम्पलेट है, जो हेडर है, वो सब गवर्नमेंट से अप्रूव कराने होंगे। क्योंकि आपने देखा होगा पहले कंपनियां कैसे मैसेज भेजती थी, हाय सो गए क्या, मैं आपका इंतजार कर रही हूं, और एक लिंक, उस पर क्लिक करो तो वो उल्टी सीधी चीजों में चला जाता था। हाय मैं नेहा, उम्र छब्बीस साल, मुझसे बात करना चाहोगे, लिंक। तो ऐसे फंसाते लोगों को। और कोई देख ले सच में तो बोले अरे तो नेहा कौन, क्या क्या लोग, बच्चे की बड़ी पिटाई होती है भाई, क्या नेहा कौन, किससे गर्म बात है, क्या क्या है।
एक तो एक तो एक मैसेज आता था बीच में बहुत ज़्यादा कि हाय मेरी याद आ रही है क्या, क्या तुम अकेले हो क्या? कॉलों पे आती है भाई, टेन डिजिट का मेरे पास भी आया था, मैं तो डर गया था एक बार। एक बार क्या है, मैं ऐसे बैठा था कहीं बाहर किसी के घर गया था मैं, पता नहीं कैसे, तो मेरा मोबाइल बजा, मैं अपना पर्सनल मोबाइल नंबर किसी को देता नहीं हूँ, तो वो बजा तो मैंने उठाया, हाय अकेले हो क्या? मतलब वो रोबोटिक कॉल थी ऑब्वियसली, कोई लड़की तो नहीं बोल रही थी। अकेले हो क्या हो रहे? और मैं बोल भी रहा हूँ नहीं नहीं मैं मैं कहीं आया हुआ हूँ। फिर मैंने देखा तो यार इस तरह की चीज़ें भाई, अकेले हो क्या? अकेले हैं तो अच्छा चिंतन करना चाहिए, ऐसा बंटन नहीं करना चाहिए। तो ये रूल है भाई, इसके तहत बंद हो रहे हैं। अगर आप ऐसे काम नहीं करते तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अगली अपडेट ये है कि लड़ाई मच गई है। बोले लड़ाई मच गई है सागर भाई, किसकी लड़ाई मच गई है? जब लड़ाई मचती है तो देखना मजा आता ना, ओए किसकी लड़ाई होगी, किसकी लड़ाई होगी। लड़ाई करने में मजा नहीं है, लड़ाई देखने में मजा आता है आजकल लोगों को। हम भी करते हैं ऐसे, लड़ाई होती है जाते हैं, किसकी लड़ाई हो गई मोहल्ले में, कौन लड़ पड़ा, ऐसा करते हैं। तो लड़ाई हो गई है किसकी, मैं बताता हूँ। लड़ाई हो गई है whatsapp की और नॉर्मल जो Telecom operators हैं जैसे jio, वोडाफोन आइडिया एंड airtel. अब whatsapp की और इसकी क्या लड़ाई भाई, ये तो सिम बेचते हैं, ये लोगों का डेटा बेचते हैं, <laughs> दोनों ही बेचते हैं। तो बात यह है कि जो इनकी एक संगठन बने हुए हैं jio के, जितने भी Telecom ऑपरेटर हैं उन्होंने एक अपनी ग्रुप बना रखी है भाई, <laughs> ग्रुपिज्म। तो उन्होंने कहा है सरकार को कि हमारे ऊपर तुम कानून लगाते हो कि हम कौन से मैसेज भेज सकते हैं कौन से नहीं भेज सकते हैं, और whatsapp का क्या है, वो तो ये भी पता नहीं लगने देता कि उसके कैसे मैसेज जा रहे हैं। ज़्यादातर scam तो whatsapp से होते हैं, एसएमएस से कौन सा scam होता है जी, है? हमारे ऊपर कानून लगाते हो, हिम्मत है तो whatsapp पे कानून लगाओ। अब बात ये फंस जाती है कि whatsapp के सारे messages end to end encrypted हैं और whatsapp किसी सरकार के अंडर में तो आता नहीं है, और वो तो सरकार को भी ठेंगा दिखा देता है कि भैया हम आपको मैसेज नहीं दिखा सकते कि हमारा तो एंड टू एंड इंक्रिप्टेड है भाई, हमारे तो प्राइवेसी है और ये सब चीज़ें हैं। लेकिन ये कंपनियां बोल रही हैं कि हमारे एसएमएस पे तो तुम रोक लगा रहे हो, whatsapp के मैसेज पे भी रोक लगाओ, यहाँ रेगुलेशन लगाओ, इसको कंट्रोल करो, जो कि सरकार कर नहीं पा रही। यहां चीज फंसी हुई है। अब ये कंपनियां, जितनी भी Telecom कंपनियां, ये ये चाहती हैं कि जो कानून इनके ऊपर लगे हैं वो whatsapp के ऊपर भी लगे, यानी कि सरकार ये देख पाए कि whatsapp पे क्या मैसेज हो रहा है, कहीं scam आ रहा है, spam आ रहा है, तो उसकी रिपोर्ट सरकार के पास भी जाए, जो कि मुझे लगता है कि ये सही नहीं है भाई। कुछ तो ऐसा होना चाहिए जो प्राइवेट हो। हाँ, मैं ये बात मानता हूं कि अगर आप कुछ नेशनल सिक्योरिटी का इशू है या कुछ बहुत अघन्य अपराध कर रहे हो, दैट्स अ सेपरेट थिंग, उसमें आप अगर इंटरफेरेंस करते हो तो वो ठीक है। बट यार इस छोटे मोटे scam के लिए whatsapp मैसेज को क्रैक करना ठीक नहीं है। और whatsapp तो बोल भी चुका है कि अगर सरकार ऐसे करेगी बीच में तो हम अपनी अपनी पॉलिसी चेंज नहीं करेंगे, हम तो भारत से चले जाएंगे। सीधी सी बात है। वो लोग अपनी क्यों उसको whatsapp को क्यों यूज़ करते हैं लोग, क्योंकि उसको कोई पढ़ नहीं सकता, भेजने वाला और रिसीव करने वाला। अगर सरकार उसमें बीच में घुसेगी या कोई भी अथॉरिटी अगर बीच में घुसेगी तो लोग प्राइवेट चैट कैसे कर पाएंगे? उसमें लोग किसी और चीज़ में स्विच कर देंगे। तो आपको क्या लगता है कि लोग फिर प्राइवेट चैट नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे। बहुत सारी ब्लॉकचेन का इस्तेमाल कर लेंगे, है ना। ऐसी बहुत सारी इनक्रिप्टेड एप्लीकेशंस हैं जो लोग इस्तेमाल करते हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता उनका, थोड़ा सा, है ना, जो थोड़ा डीप एंड डार्क वाले लोग <laughs> वो करते हैं, तो वो यूज़ करेंगे, उसको सिंप्लीफाई करके कोई एप्लीकेशन बन जाएगी, govt रोक नहीं पाएगी उसको। तो ये कोई सॉल्यूशन नहीं है, ये लोग अपनी खुन्नस निकाल रहे हैं बस, क्योंकि उनके ऊपर बहुत रेगुलेशन है और लगनी भी चाहिए। और ये बात सही है कि scam आजकल whatsapp से ज़्यादा हो रहे हैं, लेकिन भाई ऐसे ही है चीज़ जो भी है, ठीक है, कंट्रोल करने के लिए कुछ और सोचना पड़ेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्त के साथ शेयर करें। क्या आपके दिमाग में कुछ आइडिया आ रहा है कि इन चीज़ों को कैसे कंट्रोल करें? क्या पता आपके पास कोई नया आइडिया हो, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.